Assalamualaikum. तो आज मैं आपको सिखाऊंगी कि आप टीवी का कवर किस तरीके से बना सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से। तो video को Like कर दीजिए और channel को Subscribe कर दीजिए। यहाँ पे मैंने रेयॉन का फैब्रिक लिया जो कि मेरे पास बचा हुआ था, एक मीटर है ये, लेकिन इसका पन्ना बहुत कम है। तो यहाँ टीवी देख लेते हैं। टीवी का जो साइज़ है थर्टी टू इंचेस की है। तो इसका सबसे पहले हमें मेजरमेंट लेना होगा कि इसकी चौड़ाई और लंबाई कितनी है। तो सबसे पहले हम जो है इसको मेजर करेंगे और उसके बाद हमें एक्स्ट्रा चार से पाँच इंच फैब्रिक की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये देखिए यहाँ पे मेजर को रखेंगे हम, थोड़ा सा बाहर की तरफ ही निकालेंगे क्योंकि हमें थोड़ा सा लूज़ ही बनानी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे थर्टी टू इंचेज़ है और इसकी हम चौड़ाई ले लेंगे। तो इसकी चौड़ाई भी जो है वो एटीन इंच तक है, लेकिन नाइनटीन तक हम रखेंगे। थोड़ा सा चौड़ाई हमें रखना है। और यहाँ पे पीछे वाला हिस्सा आपको देखना है जो इलास्टिक से कवर होगा। तो ये भी जो है हमें कम से कम जो है वो तीन इंच तक हम यहाँ पे रखेंगे। थोड़ा सा एक्स्ट्रा रहेगा, लूज़ रहेगा तो अच्छा रहेगा, लेकिन मेरे पास जितना फैब्रिक है मुझे जो है उसके अंदर ही एडजस्ट करना है। तो मैंने आपको दिखा दिया कि किस तरीके से आपको मेजर करना है।
तो अब
हम सबसे पहले इसकी कटिंग सीखेंगे। तो मैं आपको यहाँ पे मेजर करके दिखाती हूँ।
तो यहाँ पे कपड़े की जो चौड़ाई।
फैब्रिक को चौड़ाई है वो ट्वेंटी सिक्स इंच तक है और हमें यहाँ पे जो है वो नाइनटीन तक चाहिए, तो इसमें तो मतलब चौड़ाई हो जाएगी हमारी। और इसकी लंबाई देख लेते हैं कि कितनी है, क्योंकि मुझे लंबाई थोड़ी ज़्यादा लग रही है। तो इसे हम यहाँ से मेजर करेंगे। ये देखिए, ये जो फैब्रिक है ना मेरे पास, ये वैसा फैब्रिक है जैसे कि ज़्यादा पहनने का फैब्रिक होता है ना, शर्ट वगैरह बनाते हैं, पैंट बनाते हैं, तो वैसा फैब्रिक है ये। ये देखिए फोर्टी सेवन है। तो हमें थोड़ा सा इसमें से निकालना पड़ेगा। थर्टी टू इंच की हमारी जो टीवी है उसमें हम चार से पाँच इंच तक ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें जो है मार्किंग करनी है, तो लंबाई के हिसाब से इसे हाफ फोल्ड करेंगे इस तरीके से, और बिल्कुल बराबर रखते हुए हम दोबारा से इसे एक बार और फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने डबल किया है। अब एक बार और इसे फोल्ड करेंगे तो इस तरह से इसकी फोर लेयर्स हो जाएगी। और यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही आसान तरीका बताती हूँ। अगर आपको जो है बिल्कुल आसान तरीके से और जल्दी बनाना है टीवी का कवर, तो आप लंबाई चौड़ाई नापने के बाद में फैब्रिक को इस तरीके से रखिए और जितनी भी आपकी लंबाई और चौड़ाई निकलती है उसको हाफ हाफ करते हुए आपको यहाँ पे मार्क करना है इस तरीके से। और जो फैब्रिक का कॉर्नर रहेगा उसे बस गोलाई से कट करना है। अब यहाँ पे हम मेजर करेंगे। हमारी टीवी की जो लेंथ थी वो थर्टी टू थी, तो उसको हमने हाफ किया तो यहाँ पे सिक्सटीन इंच तक आएगा। तो सिक्सटीन पे हम मार्क करेंगे, यानी जितनी भी आपकी लंबाई रहेगी टीवी की उसका हाफ यहाँ पे लेना है और इस तरीके से सीधा मार्क करेंगे। इसके बाद में हम चौड़ाई लेंगे। चौड़ाई जैसे कि हमारी नाइनटीन इंच थी, उसको हाफ करने के लिए मेजर टेप को इस तरह से हाफ करेंगे तो हमारे पास इसका हाफ जो है वो आ जाएगा, जो कि नाइनटीन पॉइंट फाइव इंच है। साढ़े नौ इंच पे हम निशान लगाएंगे इस तरीके से।
तो यहाँ पे मैंने निशान लगा दिया है और आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ का जो फैब्रिक है वो इक्वल नहीं है, इस तरफ बहुत कम है और यहाँ पे अच्छा खासा है। तो हमें थोड़ा सा ज़्यादा फैब्रिक की ज़रूरत है, लेकिन हमारे पास क्योंकि कम है फैब्रिक तो हम इसमें एडजस्ट कर रहे हैं। तो जितना हमारा वहाँ पे एक्स्ट्रा बच रहा है यहाँ पर भी उतना ही लेना है, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा के ले रही हूँ और बाकी जो फैब्रिक रहेगा वो हम कट करके निकाल देंगे। तो ये जो मेरा कवर बनेगा ना, ये बहुत ही फिटिंग वाला बनेगा, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा लूज़ बनाना है और ऐसा बनाना है कि आसानी से आप निकाल सके, चढ़ा सके, तो थोड़ा सा आपको चौड़ाई बढ़ा के लेनी होगी इसकी। तो ये देखिए इस तरह से पहले मार्किंग करेंगे, अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो कटिंग करने के लिए साइड का जो ये एक्स्ट्रा पार्ट रहेगा ना, इस हिस्से को और इस हिस्से को हमें यहाँ से कट करके निकालना है, क्योंकि हम फिटिंग वाली बना रहे हैं। अगर आपको फिटिंग वाला नहीं बनाना है तो आपको यहाँ पे सिर्फ राउंड शेप ही देना है और ये कपड़ा आपको अलग से नहीं निकालना पड़ेगा। अगर आपको फिटिंग वाली बनानी, जैसे कि मैं बना रही हूँ, तो इस तरह से शेप देना है उसको, क्योंकि जो टीवी का कॉर्नर होता है उसके अंदर हमारा जो ये डिज़ाइन है वो फिट हो जाएगा। तो चलिए अब इसको जो है वो स्टिच करना स्टार्ट कर देते हैं। ये देखिए चारों कॉर्नर इस तरीके से रहेगा। ये देखिए इस तरह से इसे इस तरह पकड़ना है और यहाँ पर हमें जो है वो Silai करनी है और एक ही की Silai करेंगे तो भी आपका आराम से हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से दोनों पीस को रखना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा छोटा बड़ा लग रहा है क्योंकि मैंने एक हिस्सा थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखा था, लेकिन मैं इसे जो है इसमें एडजस्ट कर दूँगी इस तरह से। और ये देखिए इस तरह से इसके ऊपर Silai करनी है, जो कि एक कॉर्नर है वो मैंने रेडी कर दिया है। तो इसे मैं आपको बताती हूँ किस तरह से दिखाई देगा। ये देखिए इस तरह से हमारा एक कॉर्नर जो है वो बन गया है। तो सेम इसी तरीके से हम दूसरा कॉर्नर भी बनाएंगे, इसके ऊपर Silai करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। इस तरीके से ये देखिए मैंने यहाँ पे Silai लगा दिया है और एक और कॉर्नर हमारा यहाँ पे बन चुका है। बाकी दोनों कॉर्नर को भी हम इसी तरीके से बना के रेडी करेंगे। ये देखिए कॉर्नर्स को हमने रेडी कर दिया है। अब यहाँ पे हमें डबल फोल्ड करके Silai लगानी है, लेकिन ये कितना आपको रखना है उसके लिए आपको इलास्टिक को देखना होगा कि आप कौन सी इलास्टिक यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। मैं यहाँ पे पतली वाली इलास्टिक यूज़ कर रही हूँ जो कि हाफ इंच से भी कम होती है। तो इतना हमें गैप रखना है कि हमारी इलास्टिक जो है वो आराम से अंदर की तरफ चली जाए। उस हिसाब से फैब्रिक को हम यहाँ पे डबल फोल्ड करेंगे और पूरी गोलाई से हम इसके ऊपर Silai लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से, बहुत ज़्यादा करीब में नहीं करना, बहुत ज़्यादा चौड़ाई में नहीं रखना है। और वैसे भी हमारे पास यहाँ पे फैब्रिक थोड़ा सा कम है तो उस हिसाब से हम थोड़ा सा पतला ही फोल्ड कर रहे हैं। बस इतनी जगह छोड़ेंगे कि हमारी इलास्टिक आराम से अंदर की तरफ चली जाए।
ये देखिए इस तरह से हम गोलाई देते हुए इसे Silai करेंगे और जो कॉर्नर वाला हिस्सा आएगा वहाँ पर भी हमें इसी तरीके से गोलाई करते हुए Silai लगानी है। अगर आपको थोड़ा सा फैब्रिक ऊपर नीचे लगता है तो आप बराबर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने पूरी गोलाई देते हुए इसके ऊपर Silai लगा दी है और थोड़ा सा हिस्सा हमने जो है वो छोड़ दिया है इलास्टिक डालने के लिए। यहाँ पे हमने Silai नहीं लगाई है। अब इलास्टिक को हम यहाँ पे लेंगे और सेफ्टी पिन के ज़रिए से इलास्टिक को हम अंदर की तरफ डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से बहुत आसान हो जाता है इलास्टिक को अंदर डालना। यहाँ पे ये देखिए इस तरह से हम सारी इलास्टिक को अंदर की तरफ डाल देंगे। तो इस तरीके से इलास्टिक को डालते जाना है और खींचते जाना है और आपको इलास्टिक को थोड़ा सा लूज़ ही रखना है, यानी जितना भी आपका यहाँ पे गोलाई आती है ना उससे आपको सिर्फ तीन से चार इंच तक ही इलास्टिक को कम करना है। बहुत ज़्यादा अगर आप छोटी इलास्टिक डाल देंगे तो वो बहुत टाइट हो जाएगी और आपकी टीवी पे फिट नहीं बैठेगा वो। ये देखिए इस तरह से आपको बहुत ज़्यादा ही लूज़ रखना है। तो जितनी हमारी गोलाई है उससे हमने तीन से चार इंच तक ही कम रखा है। उसके बाद में यहाँ पे हम एक्स्ट्रा जो भी रहेगा वो कट कर देंगे। और यहाँ पे अगर आप Silai लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, लेकिन ये पतली वाली इलास्टिक है तो इसे बस आप दो से तीन बार इस तरह से गांठ लगाएंगे तो ये टाइट हो जाता है और बिल्कुल भी नहीं निकलता और नहीं खुलता है। ये देखिए इस तरह से अच्छे तरीके से इसको अंदर की तरफ से भी खींच देंगे, बाहर से भी टाइट करेंगे तो ये फिर नहीं निकल पाती है। उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा है उसे अंदर की तरफ डाल देंगे इस तरह से। अब इसे बंद करते हुए हमें Silai भी लगानी है, तो उससे पहले हम यहाँ पे इस तरह से खींचेंगे ताकि जितनी भी गैदर्स है वो इक्वल हो जाए, सारी इलास्टिक अच्छे तरीके से इसमें फिट हो जाए। उसके बाद में हम इसके ऊपर Silai लगाएंगे। ये देखिए खुला वाला हिस्सा इलास्टिक दिख रही है। कभी आपको ऐसा लगता है कि आपकी इलास्टिक टाइट हो गई तो आप इसके अंदर जॉइंट करके थोड़ा उसको बढ़ा सकते हैं, या फिर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा आपने लूज़ कर दिया है तो आप एक्स्ट्रा खींच के निकाल के दोबारा से गांठ लगा सकते हैं। तो ये मेथड जो है वो ईजी हो जाता है इलास्टिक अगर हम अलग से अंदर की तरफ डालते हैं तो। यहाँ पे देखिए मैंने Silai करके बंद कर दी इसे और हमारा कवर रेडी है और मैंने इसे लगा भी दिया। ये देखिए बिल्कुल फिट बैठा है, यानी जितनी बड़ी मेरी टीवी है उसके ऊपर एकदम सही बैठा है, कहीं से भी लूजिंग नहीं है या एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं, क्योंकि आपको मैंने बताया था कि चौड़ाई में बहुत कम है। ये देखिए इसका कॉर्नर में निकाल के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए यहाँ साइड से ये इलास्टिक वाला हिस्सा, तो चारों कॉर्नर पे बस इस तरह से आपको पकड़ना है और ये जो कॉर्नर वाला हिस्सा जो हमने बनाया है ना इसके डिज़ाइन के ऊपर एकदम अच्छी तरीके से फिट हो जाता है। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे आ, मेरा जो कवर है बहुत ही साइज़ का बना है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे Like करें, शेयर करें और channel को ज़रूर Subscribe करें। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिए इस तरीके से कवर बनाना। तो चलिए मिलते हैं अगली video में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।